इस वीडियो में हम लोग Bihar board class seventh प्रश्नावली 15.5 का क्वेश्चन नंबर 9 देखेंगे इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 9 क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 9 कह रहा है चाय का एक आयताकार बागान 150 मीटर लंबा और 75 मीटर चौड़ा है और उसके चारों ओर से बाहर से 8 मीटर चौड़ा एक पथ है। यदि प्रति 100 वर्ग मीटर पथ बनाने का खर्च दस रुपये पचहत्तर पैसे हो तो पूरा पथ बनाने का खर्च क्या होगा वो हमें निकालना है। तो देखिए इस क्वेश्चन को चलिए देख लेते हैं अपने कॉपी में और इनको अच्छा से समझ भी लेंगे। तो देख लीजिए क्वेश्चन नंबर नौ क्या कह रहा है, जैसे जैसे कह रहा है वैसे वैसे आपको करना है। देखिए इसमें क्या कह रहा है, चाय का एक आयताकार बागान 150 मीटर लंबा और 75 मीटर चौड़ा है। यहाँ पर क्या है, एक चाय का आयताकार बागान है। यहाँ पे आयताकार बागान बना लेंगे, इस प्रकार से हम एक आयत बना लेंगे, आयत का चित्र बना लेंगे हम एक पर, इस प्रकार से। ये हो गया हमारा आयत का चित्र, ये आयताकार बागान हो गया। और इस बागान की जो है लंबाई दिया है 150 मीटर, ये क्या है 150 मीटर लंबा है और 75 मीटर चौड़ा। तो हम इसको लिख देते हैं एक सौ डेढ़ सौ मीटर, यानी कि 150 मीटर ये क्या हो गया लंबा हो गया, और 75 मीटर ये क्या है चौड़ा है, मीटर ये क्या है चौड़ा है। अब आप लोग ये कहिएगा ये बाहर में हमने क्यों नहीं लिखा, तो यहाँ पे आप चाहे तो यहाँ पे भी लिख सकते हैं और इसको अंदर भी लिख सकते हैं। कुछ कारण है इसलिए हमने इसको अंदर में लिखा है। देखिए क्या कारण है हम आगे आपको समझाते हैं। इसके बाद देखिए क्या कह रहा है, और उसके चारों ओर से बाहर से आठ मीटर चौड़ा एक पथ है, और उसके बाहर से ये बाहर से चारों ओर से क्या है एक, ये इस प्रकार से आठ मीटर चौड़ा एक क्या है पथ है। इस प्रकार से आठ मीटर चौड़ा रास्ता हम बना लेंगे। पथ का मतलब होता है रास्ता, ये हो गया इस प्रकार से आठ मीटर चौड़ा रास्ता। तो कह रहा आठ मीटर चौड़ा रास्ता है तो लिख देंगे, इसीलिए हमने यहाँ पे इसको अंदर में लिख लिया ताकि यहाँ पे इसको लिखेंगे तो यहाँ पे जैसे ये भी आठ मीटर का है तो यहाँ पे आठ मीटर इसको लिख देंगे, यहाँ पे लिखेंगे तो इसको हम कहाँ पे लिखते हैं, इसीलिए हमने इसको अंदर में लिख लिया। आठ मीटर ये हो गया और ये भी हो जाएगा आठ मीटर। इसकी चारों साइड से क्या है चौड़ा रास्ता है आठ मीटर, यहाँ से लेकर यहाँ तक की चौड़ाई कितना है आठ मीटर है। तो ये रास्ता है यानी कि पथ है। तो कह रहा है यदि प्रति एक सौ वर्ग मीटर पथ बनाने का खर्च दस रुपया और पचहत्तर पैसे हो तो पूरा पथ बनाने का खर्च क्या होगा। ये जो पूरा रास्ता है देखिए एक सौ मीटर वर्ग मीटर रास्ता बनता है तो इसको खर्च होता है कितना दस रुपया पचहत्तर पैसे। तो ये जो पूरा रास्ता का खर्च कितना होगा वो हमें निकालना है। तो इसके लिए हमें देखिए बड़े आयत का क्षेत्रफल जैसे हमने क्वेश्चन नंबर एक किया हुआ था उसी प्रकार से इसमें है, और इसके बाद लास्ट में हम क्या करेंगे रास्ता का निकाल लेंगे। तो देखिए हम कैसे कैसे करेंगे। सबसे पहले हम बड़े आयत को यहाँ पर मान लेते हैं कुछ, इसको मान लेते हैं ए, इसको मान लेते हैं बी, इसको मान लेते हैं सी और इसको मान लेते हैं डी, इसको भी कुछ मान लेते हैं एम एन ओ पी। इस प्रकार से हमने नाम दे दिया इसका। अब क्या करेंगे हम इसमें, तो यहाँ पर देखिए क्या क्या करेंगे। यहाँ पर लिखेंगे बड़े आयत बड़े आयत बड़े आयत को हमने क्या माना है, ए बी सी डी माना है, तो लिखेंगे बड़े आयत ए बी सी डी का लंबाई, जो जो दिया है उसको हम पहले लिख लेते हैं। इसकी लंबाई दिया है कितना, बड़े आयत का, यहाँ पर देखिए यहाँ तक की दूरी नहीं दिया है, हमें छोटे आयत का लंबाई तो दिया है, यहाँ से लेकर यहाँ तक की लंबाई तो दिया है ये 150 मीटर, लेकिन ये बाहर की यहाँ से लेकर ए बी की लंबाई नहीं दिया है, नहीं पता है तो हम कैसे निकालेंगे इसको। तो देखिए इसका लंबाई किस प्रकार से निकालते हैं, तो यहाँ से लेके यहाँ तक की इसकी लंबाई दिया है 150 मीटर, लेकिन यहाँ से लेके यहाँ तक की चौड़ाई कितना दिया है, ये कितना चौड़ा रास्ता है, यहाँ से यहाँ तक चौड़ा है 8 मीटर रास्ता है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे 8 और इसको हम जोड़ते चले जाएंगे। यहाँ से लेके यहाँ तक हमें पता चल गया 8 है, इसी तरह से यहाँ से लेके यहाँ तक हो गया, इसके मतलब इसके सामने से यहाँ से लेके यहाँ तक पता चल गया, और यहाँ से लेके यहाँ तक ये कितना दिया है 150 मीटर लंबा है, तो इसको हम जोड़ लेंगे इसमें 150 मीटर। और फिर यहाँ तक तो हमें पता चल चुका है, अब यहाँ से लेके यहाँ तक, अब यहाँ से लेके यहाँ तक पता चलना है, जैसे यहाँ से लेके यहाँ तक, तो यहाँ से लेके यहाँ तक कितना है 8 मीटर चौड़ा रास्ता है, तो इसको भी हम क्या करेंगे जोड़ लेंगे। इन तीनों को जोड़ेंगे तो इसकी लंबाई निकल जाएगा, यानी कि यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी निकल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए कितना हो जाएगा 150 और 16, 8 8 16, तो 150 और 16 कितना हो जाएगा 166 मीटर में है तो लिख देंगे मीटर में। ये हो गया इसकी बड़े आयत की लंबाई, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी हो गया एक सौ छियासठ मीटर। अब क्या निकालना है, यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी चौड़ाई यानी कि निकालना है, इसकी चौड़ाई कितना होगा, तो यहाँ पे लिखेंगे बड़े आयत ए बी सी डी का चौड़ाई, इसकी चौड़ाई, चौड़ाई भी हमें नहीं पता है, तो देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी तो पता है ना, इसकी चौड़ाई कितना है आठ मीटर है, तो लिखेंगे आठ और इसमें हम जोड़ देंगे। अब यहाँ से तक तो पता चल चुका है, अब यहाँ से लेके यहाँ तक हमें पता लगाना है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक भी दिया है इसकी चौड़ाई पचहत्तर मीटर, तो इसमें हम पचहत्तर जोड़ देंगे और प्लस में अब देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक तो हमें पता चल चुका है पचहत्तर, आठ प्लस पचहत्तर, और यहाँ से लेके फिर यहाँ तक अब पता लगाना है, तो यहाँ से लेके यहाँ तक की चौड़ाई दिया है, चौड़ा रास्ता कितना है आठ मीटर चौड़ा रास्ता है, तो इसको भी हम क्या करेंगे जोड़ देंगे। तो अब कितना आ रहा है इसमें पचहत्तर और आठ कितना हो जाएगा, पचहत्तर आठ पचहत्तर पाँच अस्सी और तीन तिरासी, और तिरासी में आठ जोड़ेंगे तो इक्यानवे, तो इक्यानवे और मीटर में है तो लिख देंगे मीटर में, यानी कि इसकी बड़े आयत की, इसकी आयत की लंबाई और चौड़ाई हमें पता चल चुका है। अब हम इसका आराम से क्षेत्रफल निकाल सकते हैं, तो अब इसका हम लिखा निकाल लेते हैं क्षेत्रफल, बड़े आयत ए बी सी डी का क्षेत्रफल। अब देखिए आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुने चौड़ाई, तो इसका लंबाई हमें पता है, एक बार लिख देते इसकी फार्मूला, लंबाई गुने चौड़ाई, ये बड़े आयत का क्षेत्रफल का फार्मूला, बड़ा आयत रहे या छोटा आयत रहे, आयत का फार्मूला होता है लंबाई गुने चौड़ाई। तो इसकी लंबाई दिया है, लंबाई निकल चुका है एक सौ छियासठ, तो एक सौ छियासठ लिखेंगे लंबाई की जगह पे, और गुने चौड़ाई की जगह पे कितना लिखेंगे इक्यानवे, क्योंकि चौड़ाई भी दिया हुआ है बड़े आयत का, तो लिखेंगे इक्यानवे। अब इन दोनों को हम गुना करेंगे, अब इन दोनों को गुना कीजिए, जब इन दोनों को गुना कीजिएगा तो यहाँ पे आ जाएगा पंद्रह हजार एक सौ छः, और मीटर में है तो लिख देंगे मीटर में, और जब भी क्षेत्रफल निकालते हैं तो हम क्या करते हैं उसमें स्क्वायर लगाते हैं, तो इसमें हम स्क्वायर लगा देंगे। अब देखिए बड़े आयत का क्षेत्रफल तो निकल चुका है, अब क्या करेंगे हम छोटे आयत का, ये जो छोटा आयत है इसका भी क्षेत्रफल निकालेंगे, तो इसमें तो इसका लंबाई और चौड़ाई दिया हुआ है तो हम लिख देते हैं पहले, यहाँ पे लिखेंगे छोटे, छोटे आयत छोटे आयत को क्या माने हैं, एम एन ओ पी माने हैं, एम एन ओ पी का लंबाई, इसकी लंबाई दिया हुआ है, कितना दिया है, यहाँ से लेकर यहाँ तक की दूरी दिया है छोटे आयत का लंबाई आठ में, यहाँ पे 150 मीटर, तो लिख देंगे 150 मीटर। और इसका चौड़ाई भी दिया है, छोटे आयत एम एन ओ पी का चौड़ाई, इसका चौड़ाई भी दिया है, चौड़ाई कितना दिया है, पचहत्तर मीटर, पचहत्तर मीटर। तो निकालना क्या है, छोटे आयत का क्षेत्रफल निकालना है, तो लिखेंगे छोटे आयत एम एन ओ पी का क्षेत्रफल। तो क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुने चौड़ाई, आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुने चौड़ाई। तो इसका लंबाई तो हमें पता चल चुका है, यहाँ पे दिया हुआ है 150, तो लंबाई की जगह पे लिख देंगे 150 और गुना है तो गुना का चिन्ह देंगे, और चौड़ाई की जगह पे कितना लिखेंगे, 75 मीटर। छोटे आयत का क्षेत्रफल चौड़ाई है 75 मीटर। अब इन दोनों को गुना करेंगे, इन दोनों को जब गुना कीजिएगा तो कितना आ जाएगा, 150 को यहाँ पर देखिए गुना कीजिए, इसको जब गुना कीजिएगा तो यहाँ पे आ जाएगा ग्यारह हज़ार दो सौ पचास और मीटर में है तो लिख देंगे मीटर में। और जब भी क्षेत्रफल निकालते हैं तो हम क्या करते हैं, स्क्वायर लगाते हैं, तो इसमें हम स्क्वायर लगा देंगे। अब देखिए इन दोनों का तो निकल चुका है लंबाई, बड़े आयत का क्षेत्रफल और छोटे आयत का क्षेत्रफल। अब बड़े आयत के क्षेत्रफल में से हम क्या करेंगे, छोटे आयत का क्षेत्रफल को हम माइनस करेंगे तो ये हमारा जो रास्ता है ये हमारा निकल जाएगा। जब ये पूरा में से हम इसको जब माइनस करेंगे इनका क्षेत्रफल का ये वाला क्षेत्रफल, तो ये जो हमारा क्षेत्रफल है बचा हुआ ये हमारा निकल जाएगा। तो हम यहाँ पर लिखेंगे, यहाँ पर लिख देते हैं रास्ते का क्षेत्रफल, ऊपर कर लेते हैं इनको और लिख देते हैं यहाँ पर रास्ते, रास्ते का क्षेत्रफल हमें क्या करना है, निकालना है पहले। तो रास्ते का क्षेत्रफल हम क्या करेंगे, बड़े आयत के क्षेत्रफल में सब छोटे आयत के क्षेत्रफल को माइनस कर देंगे। बड़े आयत का क्षेत्रफल कितना है, पंद्रह हजार एक सौ छः और इसमें से माइनस कर देंगे ग्यारह हजार दो सौ पचास। और इसमें सब जब इतना में से हम इतना को माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, इनको माइनस करके देख लीजिए, इनको जब माइनस कीजिएगा तो यहाँ पे आ जाएगा अड़तीस यानी कि तीन हज़ार आठ सौ छप्पन और मीटर में है तो लिख देंगे मीटर में। और जब भी क्षेत्रफल निकालते तो स्क्वायर लगाते हैं तो स्क्वायर लगा दिए। देखिए इसका यहाँ पर रास्ते का क्षेत्रफल निकल गया कितना, अड़तीस सौ छप्पन मीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर क्या कह रहा है, तो यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है, देखिए यहाँ पे कह रहा है यदि प्रति 100 वर्ग मीटर पथ बनाने का खर्च, यहाँ पे 100 मी-, मीटर चौड़ा पथ बनाता है तो यहाँ पर कितना इसको खर्च होता है, यहाँ पर दस रुपया पचहत्तर पैसा खर्च होता है। तो इतना यहाँ पे कितना निकला इसका अड़तीस सौ छप्पन मीटर स्क्वायर जो निकला, इसका क्या करना है हमें रुपया में निकालना है कितना होगा, तो इसका खर्च निकालना है। तो इनका खर्च निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे इसमें से जो है ना, यहाँ पर देखिए ये क्या एक सौ मीटर वर्ग मीटर, यहाँ पर लिख देते हैं एक सौ वर्ग मीटर, वर्ग मीटर एक सौ वर्ग मीटर पथ बनाने यानी कि रास्ता बनाने, पथ बनाने, बनाने का खर्च, खर्च दिया हुआ है। एक सौ वर्ग मीटर पथ बनाने का खर्च होता है दस रुपया और पचहत्तर पैसे इसको खर्च होता है। तो बनाना कितना का है, यहाँ पर निकालना है कितना का, अड़तीस सौ छप्पन वर्ग मीटर का, अड़तीस सौ छप्पन और मीटर स्क्वायर को इसी को कहते हैं वर्ग मीटर, यहाँ पे इसी को कहेंगे वर्ग मीटर पथ बनाने का खर्च, खर्च ये हमें निकालना है। तो यहाँ पर क्या करेंगे हम, इनसे हम इसमें क्या करेंगे, यहाँ पर पहले लिख देंगे इनको, अड़तीस सौ छप्पन। और इसमें हमें क्या करना है, गुना कर देना है कितना से, दस रुपया और पचहत्तर पैसा से हम क्या करेंगे, इसको गुना कर देंगे। और इसमें देखिए यहाँ पे हम इसमें क्या करेंगे, ये बट्टे में ये जो एक सौ है, यहाँ पे एक सौ वर्ग मीटर का निकालना है तो हम एक सौ से भाग कर देंगे। और साथ में क्या करेंगे, इन दशमलव को हम इनसे बाहर कर लेते हैं। दशमलव से जब बाहर करेंगे तो इसमें हम गुना में लिख देंगे और दशमलव की जगह एक लिखेंगे और इसमें कितना संख्या है, दशमलव के बाद एक दो संख्या है तो दो शून्य डाल देंगे। अब इसमें हम काट कूट करेंगे। अब इसमें हम काटेंगे तो यहाँ पर देखिए इनको हम पहले काट लेते हैं, ये दशमलव से हट चुका है तो हम इससे काटेंगे तो इसको हम पाँच से काटे तो पाँच पाँच दूनी के दस, यानी कि बीस पाँच के सौ, बीस बार में ये कट गया। और इसको हम काटेंगे तो यहाँ पर बीस यहाँ पाँच दूनी के दस, दस ये दो बार में कट गया और ये पचहत्तर, पंद्रह पंचे के पचहत्तर, पंद्रह, यानी कि दो सौ पंद्रह बार में ये कट गया। अब फिर से हम काट लेते हैं, इसको हम पाँच से काटेंगे तो पाँच चौके बीस, चार बार में ये कट गया। और इसको हम पाँच से काटेंगे तो यहाँ पर देखिए पाँच चौके बीस, चार बार में ये बीस और इसमें बचेगा एक और ये पाँच पंद्रह, तो पाँच चौ पाँच दिया के पंद्रह, तैंतालीस बार में ये कट गया। अब हम इसको चार से काट लेते हैं, ये चार एक चार और इसको हम चार से काटेंगे तो देखिए चार नब्बे के छत्तीस, नौ बार में ये आ गया छत्तीस और इसमें बच गया कितना दो और ये पाँच, यानी कि पच्चीस। तो कितना हो जाएगा, इधर चार से काटेंगे तो चार छः के चौबीस, छः बार में ये चौबीस में एक बच गया और ये सोलह, यानी कि चार चौके सोलह, चार बार में ये सोलह कट गया तो नौ सौ चौंसठ आ गया। अब हम इसको हम काटते हैं चार से, इसको हम जब चार से काटेंगे तो पच्चीस चौके एक सौ पच्चीस बार में ये एक सौ हो गया, तो नहीं कटेगा। तो अब क्या करेंगे हम इनको वैसे ही लिख देंगे। तो यहाँ पे नौ सौ चौंसठ को हम गुना करेंगे कितना से, इधर कितना बचा तैंतालीस, तो नौ सौ चौंसठ को हम तैंतालीस से गुना करते हैं। नौ सौ चौंसठ को जब तैंतालीस से गुना कीजिएगा तो यहाँ पे आ जाएगा दस हज़ार तीन सौ तिरसठ और बट्टे में ये पच्चीस है तो लिख देंगे पच्चीस। अब क्या करेंगे हम पच्चीस से भाग करेंगे इसमें दस हज़ार तीन सौ तिरसठ में। जब इनको भाग कीजिएगा तो यहाँ पे पीछे या लगा देते हैं और यहाँ पर लिख देंगे, यहाँ पे आ जाएगा चार हज़ार चार सौ चौदह आ जाएगा, चार सौ चौदह और दशमलव में पाँच दो और रुपया में है तो लिख देंगे रुपया में। ये आप लोग भाग करके देख लीजिएगा, पच्चीस से जब इतना भाग दीजिएगा तो यहाँ पे आ जाएगा चार सौ चौदह दशमलव पाँच दो रुपया। यही क्या हो जाएगा इसका आंसर। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नौ देख लिया।